अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्लांट वायरस रेप्लिकेशन या मल्टीप्लिकेशन के हवाले से कि Plants Viruses जो हैं वो किस तरह रेप्लिकेट करते हैं विद इन देयर होस्ट। तो सबसे पहले जो है वो अपने होस्ट में एंट्री हासिल करते हैं। हम स्टार्ट लेते हैं फर्स्ट स्टेप से, which is entrance. तो एंट्रेंस में इन Viruses को पैसिव पैरासाइट कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये जिस सोर्स से एंट्री हासिल करते हैं वो अमूमन जो है वो क्या होता है, कोई वेक्टर होता है, ठीक है, उसकी मदद से प्लांट में एंट्रेंस हासिल करते हैं, कोई इंसेक्ट, नीमाटोड, माइट, फंगाई वगैरह, ठीक है, या फिर अक्सर ये वाउंड्स के थ्रू भी एंट्रेंस हासिल कर लेते हैं। तो इस तरह से इनकी एंट्री जो है वो पैसिव होती है क्योंकि ये अपनी एनर्जी यूज़ नहीं कर रहे होते अमूमन। नेक्स्ट स्टेप आता है अनकोटिंग। जब ये प्लांट की सरफेस के पास आ, के साथ जाके आ, अपना रूट हासिल कर लेते हैं विद इन द प्लांट, तो फिर क्या होता है कि ये होस्ट सेल्स में चूँकि अब पीएच का डिफरेंस आ रहा होता है, आयनिक बैलेंस का डिफरेंस आ रहा होता है, तो वायरस जो है वो अपने कैप्सिड में मज़ीद नहीं रह सकता। वायरस का जीनोम वो अपने आप को यानी अपने न्यूक्लिक एसिड को अपने कैप्सिड से डिसोसिएट कर लेता है और इस अन, इसी प्रोसेस को हम अनकोटिंग कहते हैं। और फिर हमारे पास क्या होता है, कुछ Viruses खुद ही वायरोप्लाज्म एक पाथवे से बना लेते हैं, ठीक है, एक अपने इर्द गिर्द Enviroment सी क्रिएट कर लेते हैं होस्ट प्लांट सेल के साइटोप्लाज्म में, जो कि उन्हें होस्ट के जो है डिफेंस सिस्टम से प्रोटेक्ट करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास स्टेप आ जाता है रेप्लिकेज प्रोटीन सिंथेसिस। तो रेप्लिकेशन के लिए ये जो एंजाइम है रेप्लिकेज, जिसे हम रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज भी कहते हैं या RNA dependent, sorry reverse transcriptase नहीं, सिंपल ट्रांसक्रिप्टेज की टर्म यूज़ होती है या फिर आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज की टर्म यूज़ होती है इसके लिए। तो वो सिंथेसाइज होता है ताकि क्या हो सके, रेप्लिकेशन हो सके। अभी हम आरएनए का जिक्र कर रहे हैं तो ऐसा क्यों है, क्योंकि Plant Viruses जो हैं वो अमूमन मोस्ट ऑफ द केसेस में आरएनए ही एज अ जीनोम अपना रखते हैं, ठीक है। आरएनए जीनोम वाले Viruses ही जो हैं अमूमन Plant Viruses होते हैं, प्लांट्स में डिजीज़ कॉज करते हैं। अब हम जानते हैं कि आरएनए जीनोम जो है उसमें वर्सेटिलिटी या डाइवर्सिटी पाई जाती है। कुछ हमारे पास RNA genome double stranded in nature होते हैं, ठीक है, कुछ सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए भी होते हैं, ठीक है। कुछ Viruses इसी तरह सिंगल स्ट्रैंड में भी पॉजिटिव कॉन्फ़िगरेशन के होते हैं और कुछ नेगेटिव कॉन्फ़िगरेशन के होते हैं। तो हम देख लेते हैं कि इन केसेस में फिर इनकी रेप्लिकेशन किस तरह वेरी करेगी। जो हमारे पास रेप्लिकेशन मैकेनिज्म है विद इन द होस्ट, उसमें सबसे पहली कंडीशन हम देख लेते हैं डबल स्ट्रैंडेड आरएनए Viruses की। तो जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए Viruses होते हैं वो क्या करते हैं, ट्रांसक्रिप्शन के थ्रू डबल स्ट्रैंडेड ईजीली जो है ना मैसेंजर आरएनए बना लेता है। जैसे हम देखते हैं कि सेंट्रल डोगमा के प्रोसेस में डबल स्ट्रैंडेड डीएनए आगे से मैसेंजर आरएनए बनाता है, तो इसी तरह यहाँ पर भी डबल स्ट्रैंडेड आरएनए जो है वो क्या बना देगा, मैसेंजर आरएनए बना देगा।
किसकी मदद से? R N dependent R N A polymerase enzyme की मदद से, जिसका दूसरा हम नाम हमने ट्रांसक्रिप्टेज कहा, ठीक है, क्योंकि एक तरह से ट्रांसक्रिप्शन हो रही है उस मुनासबत से। और दूसरा हम इसी के लिए टर्म रेप्लिकेज भी यूज़ करते हैं क्योंकि ये रेप्लिकेशन में अपना रोल प्ले कर रहे होते हैं। बहरहाल होता क्या है कि जब पॉजिटिव नेगेटिव वाला ये जो आरएनए स्ट्रैंड है ये क्या बनाता है, ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस के थ्रू ट्रांसक्रिप्टेज की मदद से मैसेंजर आरएनए बनाता है। चूँकि मैसेंजर आरएनए पॉजिटिव कॉन्फ़िगरेशन का होता है, अभी भी पॉजिटिव स्ट्रैंड बन रहा है, तो वो क्या कहलाएगा, मैसेंजर आरएनए ही कहलाएगा। मैसेंजर आरएनए का हम जानते हैं आगे रोल होता है कि वो क्या करता है, प्रोटीन्स बनाता है। तो इस केस में वायरल मैसेंजर आरएनए है तो वो आगे से वायरल प्रोटीन्स ही बनाएगा। वायरल प्रोटीन्स में हमारे पास मेजरली कैप्सिड प्रोटीन्स आ जाती हैं और आगे हम एंड पे देखेंगे कि कुछ और एसेसरी प्रोटीन्स भी होती हैं। इसके अलावा मैसेंजर आरएनए की कुछ कॉपीज़ क्या करती हैं, वो अपने अगेंस्ट खुद एज अ टेम्पलेट एक्ट करके अपने अगेंस्ट नेगेटिव स्ट्रैंड भी बना लेती हैं। अब ये पॉजिटिव नेगेटिव जो स्ट्रैंड हमारे पास बन जाता है, इससे हम क्या बोलते हैं, अगेन वायरल जीनोम बन गया एक तरह से हमारे पास, जैसा आप देख सकते हैं इनिशियल में था वैसा ही अभी दोबारा बन चुका है। तो कैप्सिड प्रोटीन्स भी तैयार हैं, इधर से वायरल जीनोम भी बन गया। अब क्या हो जाएगा, ईजिली इनकी असेंबली हो जाएगी। यानी असेंबली में क्या होता है कि पैकेजिंग हो जाती है, जीनोम जो है वो अपने कैप्सिड प्रोटीन या प्रोटेक्टिव हेड में चला जाता है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं पॉजिटिव या प्लस स्ट्रैंड आरएनए की तरफ। तो हमने कहा डबल स्ट्रैंड एक आरएनए होता है और सिंगल स्ट्रैंड में दो केसेस हैं, या तो वो पॉजिटिव कॉन्फ़िगरेशन का होता है या नेगेटिव। तो अभी हम पॉजिटिव स्ट्रैंड आरएनए Viruses को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो positive RNA can be translated directly into protein. Positive RNA जो है वो as a messenger RNA act कर सकता है ईजीली, हमें पता है messenger RNA positive in nature होता है। तो ये पॉजिटिव आरएनए वायरस का जब अंदर आएगा होस्ट सेल में तो वो खुद क्या एक्ट करेगा, मैसेंजर आरएनए के तौर पे एक्ट करके वायरल प्रोटीन्स भी सिंथेसाइज कर लेगा आरएनए रेप्लिकेज के मैकेनिज्म के थ्रू, और इसके अलावा क्या करेगा कि रेप्लिकेशन भी कर लेगा। जैसे ऊपर हमने देखा था कि मैसेंजर आरएनए प्रोटीन्स भी बना रहा है और जो है वो अपने खुद एज अ टेम्पलेट एक्ट करके अगेंस्ट अपने अगेंस्ट नेगेटिव आरएनए बना रहा था और वो डबल स्ट्रैंड बन रहा था, क्योंकि वो वायरस का डबल स्ट्रैंड था तो हमने अल्टीमेटली डबल स्ट्रैंड ही बनाना था डबल स्ट्रैंड के केस में। यहाँ पे सिंगल स्ट्रैंड है तो इस केस में क्या होगा कि एक तरफ तो पॉजिटिव आरएनए मैसेंजर आरएनए के तौर पे बिहेव करके क्या बना लेगा, वायरल प्रोटीन्स बना लेगा, और दूसरी तरफ वो क्या करेगा, खुद एज अ टेम्पलेट एक्ट करके आगे सिंगल नेगेटिव स्ट्रैंड बनाएगा। ठीक है, अब ये नेगेटिव स्ट्रैंड का क्या काम होगा कि ये खुद एज अ टेम्पलेट एक्ट करके आगे पॉजिटिव आरएनए जीनोम बनाए। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली जो हेड में जाना है, वायरल हेड में जाना है, वो पॉजिटिव आरएनए जीनोम ही होना चाहिए था जो कि इनिशियली इंटर हुआ था। आप डायग्राम में देख सकते हैं कि पॉजिटिव आरएनए ने खुद मैसेंजर आरएनए के तौर पे कुछ वायरल प्रोटीन्स बना ली, इसी के साथ साथ उसने क्या किया, नेगेटिव आरएनए भी बना लिए अपने अगेंस्ट। अब ये नेगेटिव आरएनए ज़रूरत पड़ने पर फिर से पॉजिटिव आरएनए बनाएंगे और वो पॉजिटिव आरएनए सिंगल स्ट्रैंड की सूरत में इंटर हो जाएंगे वायरल हेड में असेंबली या पैकेजिंग के दौरान।
नेक्स्ट हमारे पास स्टेप आ, आ जाता है नेगेटिव स्ट्रैंड या माइनस स्ट्रैंड आरएनए Viruses की replication के हवाले से। तो जो हमारे पास नेगेटिव स्ट्रैंड आरएनए Viruses होते हैं और जो डबल स्ट्रैंड आरएनए Viruses होते हैं, ये अपने साथ अपना जो एंजाइम है वो ख़ुद कैरी कर रहे होते हैं। तो इस केस में फिर क्या होता है कि नेगेटिव आरएनए पहले क्या करता है, टेम्पलेट के तौर पे एक्ट करके मैसेंजर आरएनए बनाता है, यानी पॉजिटिव आरएनए बनाता है, ठीक है, और ये positive RNA further viral proteins बना देता है। और कुछ जो हमारे पास पॉजिटिव आरएनए इस प्रोसेस के दौरान भरे हो, बने होते हैं वो खुद टेम्पलेट एक्ट करके आगे नेगेटिव स्ट्रैंड बना देते हैं और ये फिर फर्दर जो है तो एंड असेंबली और पैकेजिंग के दौरान पैक हो जाता है। नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं साइट ऑफ replication को। तो हमारे पास जो पी इनिशियन मोज़ेक Viruses हैं वो न्यूक्लियस में जाके रेप्लिकेट करते हैं। जो टोबैको रैटल Viruses हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया में रेप्लिकेट करते हैं, क्योंकि हमें पता है प्लांट सेल में ये तमाम ऑर्गेनलीज मौजूद होती हैं। जो हमारे पास टर्निप येलो मोज़ेक वायरस हैं वो क्लोरोप्लास्ट में रेप्लिकेट करते हैं, जबकि T M V tobacco mosaic viruses खुद जो वायरोप्लाज्म से क्रिएट करते हैं वहीं पर रेप्लिकेट करते हैं। अब हम देख लेते हैं जो वायरल प्रोटीन्स की हम बात कर रहे थे मैसेंजर आरएनए की मदद से बनती हैं, वो ना सिर्फ कोट प्रोटीन्स होती हैं बल्कि मूवमेंट प्रोटीन्स भी हो सकती हैं, रेप्लिकेस प्रोटीन्स भी हो सकती हैं और आरएनए साइलेंसिंग सुप्रेसिंग प्रोटीन्स भी होती हैं। अब हमारे पास कोट प्रोटीन में तो ऑब्वियसली वायरल जीनोम ने पैक होना है, मूवमेंट प्रोटीन जो कि विद इन द प्लांट उन्हें हेल्प करेंगी, रेप्लिकेस प्रोटीन जैसे कि हमने कहा था सिर्फ negative RNA, negative strand, single strand RNA और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए के पास अपना एंजाइम होता है ना रेप्लिकेस वाला। तो जो पॉजिटिव वाली आ, हमारे पास आरएनए है वो खुद रेप्लिकेस एंजाइम फिर होस्ट में आके सिंथेसाइज करते हैं। जो हमारे पास आरएनए साइलेंसिंग सुप्रेसिंग प्रोटीन्स हैं वो एक तरह से डिफेंस मैकेनिज्म के अगेंस्ट जो है वो वायरल जीनोम को प्रोटेक्ट करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास स्टेप आ जाता है replication के बाद असेंबली। तो असेंबली में क्या होता है, यानी प्रोटीन सब यूनिट्स भी बन गए और वायरल जीनोम भी रेप्लिकेट हो चुका है। अब इनकी क्या होगी, अटैचमेंट होगी और एक कंप्लीट वायरस बनेगा। और कहा जाता है कि टोबैको मोज़ेक वायरस एक टोबैको प्लांट में इन्फेक्शन के बाद टेन आवर्स के अंदर अंदर अपनी जो है ना असेंबली या इन्फेक्शियस विरियॉन्स यानी नई अपनी कॉपीज़ बना ले बना लेता है। लास्ट स्टेप हमारे पास आता है मूवमेंट, यानी एक सेल जब इन्फेक्ट हो चुका है तो अब वायरस ने क्या करना है, फर्दर मूव करना है। तो ये विरियॉन्स या Viruses क्या करते हैं, दो तरीके से मूव करते हैं, या तो within the plant short distance movement करते हैं यानी सेल टू सेल मूव करते हैं, और हमें पता है सेल टू सेल जो कॉन्टैक्ट होता है वो प्लाज्मोडेस्माटा के थ्रू जो है ना सेल्स एक दूसरे के साथ अपना साइटोप्लाज्मिक मटेरियल एक्सचेंज करते हैं, तो उसी के साथ साथ जो है Viruses भी ट्रांसमिट हो जाते हैं। और लॉन्ग डिस्टेंस मूवमेंट में क्या होता है कि Viruses जाइलम या फ्लोएम में दाखिल हो जाते हैं और वहाँ से जो है ना रूट सिस्टम से होते हुए लीव्स की तरफ चले जाएंगे। यही वजह है कि एक प्लांट जब इनिशियली उसका एक लीफ इन्फेक्ट होता है वायरस से और कुछ ही दिनों बाद वो पूरा प्लांट वायरस से इन्फेक्ट हो चुका होता है, तो वो इसी मूवमेंट के ज़रिए से होता है। That's it for this video. Hope you have understand this topic well. Stay tuned for more informative stuff and stay blessed.